देखिए हमारे पास एक ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ये CBSE ने अपने सैंपल पेपर में दे रखा है। इसमें क्वेश्चन में क्या गिवन है, देखिए हमारे पास एक चार्ज प्लस क्यू है, charges plus Q and minus Q are placed at points A and B, यानी ए के ऊपर जो चार्ज रखा हुआ है वो प्लस क्यू है और बी के ऊपर जो चार्ज रखा हुआ है वो माइनस क्यू है, ठीक है। Which are distance two L apart, यानी यहाँ से लेके जो यहाँ तक का डिस्टेंस है वो है two L. C is the mid point of A and B, यानी ये जो पॉइंट है ये इन दोनों के बीच का मिड पॉइंट है, यानी ये भी एल है और ये भी एल है, ठीक है। What is the work done in moving a charge plus Q along the semi circle C R D. अब अगर ये C R D semi circle है और यहाँ से लेके सी टू बी जो लेंथ है वो एल है, तो ये बी टू डी लेंथ भी एल होगी यार। अब हमें निकालना क्या है, हमें इस सी पॉइंट से डी पॉइंट तक किसी एक प्लस क्यू चार्ज को लेकर जाने में वर्क डन निकालना है। तो जब सी से डी पे वर्क डन निकालना है तो हम सीधा-सीधा क्या बोल सकते हैं, <clears throat> देखिए हमें एक बात पता है कि पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है, जैसे मैं पोटेंशियल डिफरेंस डी और सी पॉइंट में देखूं, V D minus V C, ये किसके इक्वल होगा, जितना भी वर्क डन मुझे इसमें करना पड़ रहा है पर यूनिट जो भी मैं वहाँ से चार्ज लेके जाऊँगा तो वो प्लस क्यू होगा, यानी वर्क डन सीधा सीधा क्या हो जाएगा, plus Q into V D minus V C. अब देखिए इसमें जो सेमी सर्कल का जो पाथ दे दिया है ना, इससे कोई मतलब नहीं बैठता है, क्योंकि जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड्स की बात करते हैं तो वो एक कंजर्वेटिव फील्ड होती है जिसमें जो वर्क डन होता है वो पाथ इंडिपेंडेंट होता है। तो हमें इसमें सिर्फ इनिशियल और फाइनल पॉइंट्स की बात करनी है। तो यानी मैं क्या करूँगा, मैं पहले इसमें पोटेंशियल निकालूंगा सी पॉइंट पे, तो यानी वी एट सी कैसे निकलेगा, देखिए वी एट सी, तो वी एट सी निकालने के लिए मुझे ए की वजह से और बी की वजह से पोटेंशियल वहाँ पे निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो ए की वजह से पोटेंशियल क्या होगा, के प्लस क्यू अपॉन एल, और बी की वजह से के माइनस क्यू अपॉन वो भी एल है यार। तो वी एट सी क्या आ जाएगी, ज़ीरो आ जाएगी। अब वी एट डी निकालते हैं, देखो V at D plus Q की वजह से के प्लस क्यू अपॉन, अब डी और ए के बीच का डिस्टेंस कितना है, देखिए डी और ए के बीच का टू एल प्लस एल यानी थ्री एल है, तो K Q upon three L plus K minus Q upon यहाँ पे क्या आएगा, एल आएगा। देखिए बी और डी के बीच में एंगल कितना, डिस्टेंस कितना है, एल है, और चार्ज कितना है वहाँ पे, माइनस क्यू है। इसको सॉल्व कर लेते हैं हम। ये सॉल्व करके हमारे पास इसको मैं थ्री से मल्टीप्लाई थ्री से डिवाइड कर दूंगा तो ये कितना बैठ जाएगा, तो ये कितना बैठ जाएगा यार, हाँ थ्री, तो ये आ जाएगा माइनस टू के Q upon three L. तो we eight D हमारे पास इतना आ गया है, तो we eight D हमारे पास इतना आ गया है, यानी we eight सी भी हमने निकाल लिया है और we eight D भी निकाल लिया है। हमें क्वेश्चन में निकालना क्या है, what is the work done in moving a charge plus Q along the semi circle C R D. ठीक है, देखिए इसमें सेमी सर्कल का कोई खास रोल नहीं है क्योंकि ये कंजर्वेटिव फील्ड है, मैंने बताया है। तो वर्क डन सीधा सीधा क्या हो जाएगा, जो भी प्लस क्यू चार्ज हम लेके आ रहे हैं उसको मल्टीप्लाई करेंगे हम पोटेंशियल डिफरेंस से। ठीक है, तो plus Q into potential difference हमारा कितना आएगा, वी डी, वी सी तो ज़ीरो ही है, तो यहाँ पे सिर्फ वी डी की वैल्यू आएगी वो जो कि है minus two K Q upon three L. तो ये क्या आएगा, minus two K Q upon three L. तो यहाँ पे वर्क डन हमारा आ जाएगा minus two K small Q into capital Q upon three L. ये हमारा वर्क डन हमने इसमें निकाल लिया है। होपफुली आप लोगों को ये क्वेश्चन जो है पसंद आया होगा। इसका सॉल्यूशन बहुत ईजी है, ज़्यादा कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं है, और ये क्वेश्चन एक बार नीट में भी आया हुआ है। तो नीट के क्वेश्चंस बोर्ड अपने सैम्पल पेपर्स में डाल रहा है, आप ये देखिए। तो होपफुली आप लोगों को ये समझ आया होगा।